हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ काफ़ी कम तेल में बनने वाला नाश्ते की रेसिपी। आप इसे किसी भी वक्त बना सकते हो, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और एक पीस बनाएंगे ना तो दो से तीन लोग आसानी से खा सकते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज इस नाश्ते को हम बनाएंगे एकदम सिंपल तरीके से। उसके लिए क्या करेंगे, आधा कप सूजी लेंगे। अब उसी में डाल देंगे चार चम्मच दही। यदि खट्टा दही है तो आप खट्टा भी ले सकते हैं, नॉर्मल है तो नॉर्मल। बस अब इसमें साथ में ही डाल देंगे आधा कप पानी और अच्छी तरह से पीस लेना है। सूजी को इसलिए मिक्सी के जार में डाल के पीसते हैं ना, क्योंकि सूजी में जो दानेदार रहता है वो पूरी अच्छे से ख़त्म हो जाता है, इसीलिए। तो देखिए हमने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब एक आलू का मसाला बनाएंगे। उसके लिए क्या करेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, उसी में डाल देंगे आधा चम्मच कच्चा जीरा और जीरा को क्रैकल होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। अब ये जीरा क्रैकल हो गया है तो उसमें क्या करेंगे, एक टुकड़ा प्याज कटा हुआ डालेंगे। एक ही टुकड़ा डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। अब इस प्याज को दो मिनट के लिए भूनेंगे कि हल्का सा कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब ये प्याज भून चुका है तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हरा मटर डालेंगे। आप मटर उबाल के भी डाल सकते हैं। साथ में एक टुकड़ा टमाटर डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। यदि आप उबला हुआ मटर डालेंगे ना तो बहुत ज़्यादा देर इसको भूनना नहीं है कि हल्का सा गल जाए, और ताज़ा मटर रहता है तो जल्दी गल जाता है। अब सभी चीज़ अच्छी तरह से भुन चुका है, कलर भी चेंज हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसमें तीन से चार पीस उबला हुआ आलू डालेंगे। आलू को रफली हाथ से तोड़ के भी आप डाल सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे एक कटी हुई हरी मिर्ची, तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स भी कर लेंगे या दो मिनट के लिए आलू को भून भी लेंगे कि आलू अच्छे से मैश हो जाए। अभी आलू का चटपटा सा मसाला बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है, लुक भी बहुत अच्छा है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो निकालने से पहले थोड़ा सा क्या करेंगे, इसमें धनिया पत्ती डाल देंगे। धनिया पत्ती से देखने में भी सुंदर लगता है और टेस्ट भी आता है। तो बस अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। जब तक हमने आलू का मसाला बनाया तब तक ये सूजी भी फूल गया। तो इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल देंगे कटा हुआ। धनिया पत्ती आप चाहें तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, हरी मिर्ची भी काट के डाल सकते हैं। तो अब ये सूजी का घोल बन के रेडी हो गया। तो आज हम इस नाश्ते को बनाएंगे कढ़ाई में। तो उसके लिए क्या करेंगे, एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल देंगे। अब इस तेल में क्या करेंगे, जो सूजी का घोल हमने रेडी करके रखा है ना, उस घोल को डालना है।
दो चम्मच डालेंगे और घोल को इस तरह से हल्का सा फैला देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं फैलाना है, हल्का सा ही फैलाना है। और आधा घोल को बचा के रख लेंगे, बाद में इसका यूज़ करेंगे। तो अब जो आलू का स्टफिंग हमने रेडी कर रखा है, उस आलू के स्टफिंग को इस तरह से इसके ऊपर डालेंगे। तो अच्छे से पूरा हमने आलू का मसाला इसके ऊपर फैला दिया है। अब जो सूजी का घोल बचा हुआ है आधा, अब इस तरह से चम्मच से हल्के हाथ से डाल देना है। सूजी के घोल से आलू को पूरे अच्छे से कवर कर देना है। कवर करके ढक देंगे 10 मिनट के लिए और गैस का फ्लेम लो कर देंगे। 10 मिनट हो गया, कवर हटा लेते हैं। ऊपर का लेयर पूरी अच्छी तरह से सेट हो चुका है, तो अब इसे पलट लेना है। पलटने के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से एक साइड सेक चुका है, तो दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो अब इसके ऊपर क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। अब दूसरी साइड भी अच्छी तरह से हल्का सा ही तेल में ये सिक जाएगा। अभी दोनों साइड अच्छी तरह से सिक चुका है, देख रहे हैं आप इस तरह से पलट रहे हैं तो घूम रहे हैं। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो अब ये आलू और सूजी का चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया है। ऊपर से बहुत ही अच्छा कलर आया है और नीचे भी बहुत ही अच्छी तरह से सिक चुका है। मैं आपको पलट के दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कच्चा नहीं और खाने में बहुत ही ज़ोरदार लगता है, टेस्टी। तो अब इसे कट कर लेते हैं। अब आप अपने पसंद का किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हो, एकदम सॉफ्ट रहता है, बिना दांत वाले लोग भी आसानी से इसे खा लेंगे। ये सूजी और आलू से बना हुआ है, हेल्दी तो है, साथ में टेस्टी भी। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से आलू का मसाला दिख रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।